हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Study Foundation यूट्यूब चैनल पे। हम लोग इंडियन पॉलिटी का क्लास को कंटिन्यू करते हैं। इस वीडियो को जितना भी हो सके आप शेयर कर सकते हैं, जितना भी आपका फ्रेंड्स रिलेटिव जो ASSAM POLICE SUB INSPECTOR का एग्जाम देने वाले हैं, आपको पता होगा टाइम बहुत कम है, तो इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं और आज का वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में, भारतीय संविधान क्या है, इसके अंदर जो क्वेश्चन पूछता है इंपॉर्टेंट जो है उसको भी हम लोग वीडियो का लास्ट में डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कॉन्स्टिट्यूशन क्या है। कॉन्स्टिट्यूशन एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है by which a state govern. एक कॉन्स्टिट्यूशन एक सेट ऑफ रूल है that guide how a country, state और अदर पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन वर्क। कॉन्स्टिट्यूशन जो है एक रूल का जैसा काम करता है और गाइड भी करता है कंट्री को, स्टेट को और कोई भी पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन को कैसे वर्क करना है उसको, ठीक है। कॉन्स्टिट्यूशन एक लिविंग डॉक्यूमेंट्स है। ऑर्गेनिक इसका जो नेचर है, इसका नेचर क्या है, ऑर्गेनिक है। इसको कहा जाता है highest law of the land, यानी किसी कंट्री के लिए सबसे highest law of the land है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है, in 1934 first time idea of constituent assembly for India was put forward by M N Roy. इसका आइडिया कौन दिए थे? एम एन रॉय दिए थे 1934 में। तो बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है, इन 1935, 1935 में इस डिमांड को यानी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का डिमांड को सबसे पहले रेज किया था कौन? इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है। उसके बाद 1940 में 5 साल के बाद ब्रिटिश सरकार इसको फाइनली एक्सेप्ट किया अगस्त ऑफर के दौरान। उसके बाद 1946 में कैबिनेट मिशन प्लान जो है इंडिया में आया। आगे चलेंगे, नेक्स्ट हम लोग जानते हैं नेचर। ये जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बना था इसका नेचर क्या था। सबसे पहले यहाँ पे इसका पहला नेचर है यूनिकैमरल, यानी सिंगल हाउस सिस्टम, ये आज भी चलता है, ठीक है। यहाँ पे पार्शली इलेक्टेड और पार्शली नॉमिनेटेड का भी यहाँ पे नेचर था इसका। Partially indirectly elected and partially nominated, ये भी इसका नेचर है। Mahatma Gandhi, Mohammad Ali Jinnah, Jayaprakash Narayan were not its member, ये आपको याद रखना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लीडर हुआ करते थे, लेकिन इसका मेंबर नहीं थे। इसमें टोटल मेंबर कितना थे? 389, ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा है। इसमें इलेक्टेड कितना थे? 296 और नॉमिनेटेड कितना थे? 93, ठीक है। आगे चलेंगे, नेक्स्ट पॉइंट और डिस्कस करते हैं। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का सबसे पहला मीटिंग कब हुआ था? 9 दिसंबर 1946 में। ये भी बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। और इसका टेम्प्रोरी प्रेसिडेंट कौन थे? उनका नाम है सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है। 2 दिन के लिए प्रेसिडेंट बने थे। सेकेंड मीटिंग कब हुआ था? 11 दिसंबर 1946 में। इसका प्रेसिडेंट जो परमानेंट प्रेसिडेंट बने उनका नाम क्या है? राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। इसका एडवाइजर कौन थे? बी एन राव, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ लेता है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम लोग डिस्कस करेंगे ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के बारे में। तो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन कब आया था? 13 दिसंबर 1946 में। इसको लाए कौन थे? पंडित जवाहरलाल नेहरू। ये क्या है? एक मॉडिफाइड वर्जन है प्रेम्बल का। इसको एडॉप्ट कब किया गया था? 22 जनवरी 1947 में। तो दोनों आपको ईयर याद रखना है। आगे चलें, नेक्स्ट हम लोग जानते हैं ड्राफ्टिंग कमेटी के बारे में। तो ड्राफ्टिंग कमेटी सेटअप कब हुआ था? 29 अगस्त 1947 में। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? कॉन्स्टिट्यूशन का ड्राफ्ट तैयार करना। इसमें जो है 7 मेंबर का कमेटी था, जिसका चेयरमैन कौन थे? बी बी आर अंबेडकर, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ सातों मेंबर का नाम है, यहाँ से भी एग्जाम में पूछ लेता है, ठीक है।
आगे नेक्स्ट फाइनल ड्राफ्ट जो है एडॉप्ट कब किया गया था, 26 नवंबर 1949 में। उसके बाद इसको फाइनली, अ, जो है लागू कब किया गया था, 26 जनवरी 1950 में। लेकिन कुछ रूल जो है इससे पहले भी लागू हो गया था, जैसे कि यहाँ पे दिया है या सिटीजनशिप, इलेक्शन, प्रोविजनल पार्लियामेंट, ये सब वो पहले ही लागू हो गया था, यानी 26 नवंबर 1949 के बाद ही लागू हो गया था। इतना लेट क्यों हुआ था लागू होने में? इतना लेट इसलिए हुआ था क्योंकि 26 जनवरी 1930 में सबसे पहले पूर्ण स्वराज यानी कंप्लीट इंडिपेंडेंस का डिमांड को रेज किया गया था। इसको याद करते हुए 26 नवंबर को नहीं 26 जनवरी को यहाँ पे इंतजार किया गया इसको लागू करने के लिए, ठीक है। तो ये आपको पॉइंट ध्यान रखना है। यानी 26 नवंबर 1949 में कॉन्स्टिट्यूशन को एडॉप्ट किया गया था। उस समय कॉन्स्टिट्यूशन के पास जो है टोटल पार्ट कितना था, 22। एट प्रेजेंट में पार्ट कितना हो चुका है, 25 हो चुका है। आर्टिकल कितना था, 395। एट प्रेजेंट में आर्टिकल कितना है, 448, ठीक है। और शेड्यूल कितना है, 8 था उस समय, लेकिन अब कितना है, अब हो चुका है 12। इसके बारे में हम लोग डिटेल्स में जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में। यानी यहाँ पे देख सकते हैं पार्ट कितना है, यहाँ पे जो पार्ट था 22 यहाँ पे दिया है, आर्टिकल यहाँ पे दिया है, आर्टिकल कौन सा आर्टिकल में क्या है इसके बारे में हम लोग जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में। उसके बाद जो शेड्यूल था 12 यहाँ पे दिया है, ठीक है। आगे और चलेंगे तो इसको बारे में और भी देख लेते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनने में टोटल सेशन की कितना हुआ था। टोटल सेशन हुआ था 11। टाइम कितना लगा था असेंबली को तैयार करने में, 2 इयर्स 11 मंथ 18 डेज लगा था। तो ये भी one of the important question है। लास्ट मीटिंग कब हुआ था असेंबली का, 24 जनवरी 1950 में लास्ट मीटिंग हुआ था। इस समय, इसी समय ही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को सबसे पहला प्रेसिडेंट भारत का बनाया गया था और इसी मीटिंग में नेशनल सॉन्ग और नेशनल एंथेम को एडॉप्ट किया गया था। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ लेता है, ठीक है। और आगे चलेंगे तो जो वन लीनियर इंपॉर्टेंट पॉइंट है मैं यहाँ पे आपके लिए लाया हूँ, इसको आपको बस याद रखना है। यानी कॉन्स्टिट्यूशन एडॉप्ट कब किया गया था, 26 नवंबर 1949 में। इसको लागू कब किया गया था यानी इफेक्ट कब हुआ था, 26 जनवरी 1950 में। उसके बाद नेशनल सॉन्ग और नेशनल एंथेम जो है एडॉप्ट कब किया गया था, 24 जनवरी 1950 में। एड-, इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है नेशनल फ्लैग जो है एडॉप्ट कब किया गया था, 22 जुलाई 1947 में। इसका मेजरमेंट होता है थ्री टू टू। ये जो है खादी कॉटन मटेरियल से बना होता है नेशनल फ्लैग। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है अशोक चक्र फ्लैग का मिडिल में होता है, इसके अंदर 24 स्पोक्स होता है, इसका कलर होता है नेवी ब्लू, ठीक है। ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा है। अशोक चक्र सिंबलाइज करता है धर्म। नेशनल फ्लैग के अंदर टॉप में होता है डीप सेफ्रॉन, ये सेक्रीफाइस यहाँ पे शो करता है। मिडिल में होता है व्हाइट, पीस और ट्रूथ यहाँ पे शो करता है। बॉटम में होता है डार्क ग्रीन, ग्रोथ और प्रॉस्पेरिटी यहाँ पे शो करता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है नेशनल फ्लैग को डिजाइन किया था Pingali Venkayya. Elephant was adopted as symbol of constituent assembly. Constituent assembly का सिंबल क्या था, एलिफेंट, जिसको एडॉप्ट किया गया था, ठीक है।
आगे चलेंगे, नेक्स्ट हम लोग इसके ऊपर 10 प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है the constitution of India was adopted by, तो इसको एडॉप्ट कौन किया था? इसको एडॉप्ट किया था कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है the constitution assembly for undivided India first meet on, तो इसका सबसे पहला मीटिंग कब हुआ था? इसका मीटिंग हुआ था 9 दिसंबर 1946 में, इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following was the constitutional adviser to the constitution assembly of India, इसके बारे में मैं बता चुका हूं, तो कौन थे? उनका नाम है डॉक्टर बी एन राव। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following was the chairman of the drafting committee of the Indian constitution, ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है B R Ambedkar, option number D यहाँ पे सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है design of national flag was adopted by the constitution assembly, assembly जो है नेशनल फ्लैग का डिजाइन कब एडॉप्ट किया था? तो कब किया था? एक किया था जुलाई 22 जुलाई 1947 में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is not correct about objective resolution, आपको यहाँ पे ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के बारे में बताना है, कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है, सही नहीं, आपको गलत बताना है। It was move by Jawaharlal Nehru, ये स्टेटमेंट यहाँ पे सही है तो ये नहीं होगा। It is call for just right for minority, ये भी स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, तो 1 और 2 नहीं होगा। It is form the basis for chapter on fundamental right, ये स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। It is call for establishment of socialist and secular polity, ये भी स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है, इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आगे चलेंगे, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is wrongly match, यहाँ पे जो है आपको गलत मैच करना है, तो आप सभी स्टेटमेंट देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो है ऑप्शन ए में जो है दिसंबर 9 1947 में कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली का सबसे पहला मीटिंग हुआ था, ये स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। ये कब हुआ था? 1946 में, इसीलिए यहाँ पे गलत सिर्फ ऑप्शन नंबर ए है, बाकी देख सकते हैं सही है, इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following was a member of drafting committee, यहाँ पे चार ऑप्शन दिया है, आपको बताना है ड्राफ्टिंग कमेटी का मेंबर कौन थे। के एम मुंशी जो है इसका मेंबर थे, इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे देख सकते हैं जो मेंबर थे यहाँ पे नाम है, ठीक है। आगे चलेंगे, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है the idea of constitution assembly of India was first of all given by, तो सबसे पहले कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली का आइडिया कौन दिए थे? उनका नाम है एम एन रॉय, इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है in the national flag of India the colour of Ashoka Chakra, तो अशोक चक्र का जो कलर होता है कैसा होता है? नेवी ब्लू होता है, हम लोग डिस्कस कर चुके थे, इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। 24 स्पोक्स होता है होता है और उसका कलर क्या होता है? नेवी ब्लू होता है, तो यहाँ पे सिर्फ ब्लू दिया है, इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रहेगा। आपको वीडियो यदि पसंद आया तो इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता होगा टाइम बहुत कम है एग्जाम के लिए। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.